नमस्कार में हुनि वेदिता यूपी के अलिगड में इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना ने पूरे देश को जगजोर कर रख दिया है अलिगड में धाई साल के बच्ची की हत्या कर दी गई पूरे देश में इस घटना को लेकर गुस्सा भरा हुआ है वहीं बॉलिवुड स्टार्स ने भी इस घटना पर नाराजगी चताई है और गुस्सा जाहिर किया है चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स अभिशेक बच्चन बहुत घ्रिनादाई और गुस्से वाली घटना है कोई भी शक्स ऐसा कैसे कर सकता है निशब्त रवीना टंडर माव करना बच्ची तुमको एक ऐसी दुनिया में रहना पड़ा जहां इंसान अब इंसानियत को नहीं समझता मुझे माव कर दो अक्षे कुमार बच्ची ट्विंकल शर्मा के साथ हुई दर्दना घटना के बारे में जानकर दुख हुआ और गुस्सा भी आया ये वैसा संसार नहीं है जो हम अपने बच्चों के लिए चाहते हैं ऐसे अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए सोनम कपू ट्विंकल के साथ जो हुआ वो डरा देने वाला है मैं उसके परिवार के लिए प्रार्थना करती हूँ मैं लोगों से गुजारिश करना चाहती हूँ कि वो इतने स्वार्थी ना बने यहां एक बच्ची की डेथ हुई है कृपिया नफरत ना फैलाएं अनपंखे तीन साल की बच्ची के रेप पर गुसा, शर्मिन्दा, दुखी हूँ आरोपी को पबलिक में फासी देनी चाहिए इस तरह के अपरात के लिए कोई और सजा नहीं है बतादे कि मासूम ट्विंकल शर्मा के पिता ने एक शक्स से 10,000 रुपे उधार लिये थे वो युवक ट्विंकल शर्मा के पिता को पैसे लोटाने के लिए धंकी दे रहा था अगले ही दिन ट्विंकल घर से गायब हो गए जब वो पुलिस के पास रिपोर्ट लिखाने गया तो पुलिस वालों ने रिपोर्ट नहीं लिखी करीब 30 खंटे बाद पुलिस ने मामला दर्च किया और फिर तीन दिन के बाद ट्विंकल शर्मा के लाश पुलिस ने बरामत की पुलिस के मुताबिक जाज अभी जारी है दो आरोपियों को गिरफतार भी किया गया है साथी पुलिस का कहना है कि बच्ची से रेप नहीं हुआ है ये आपसी रंजिश का मामला है